नमस्ते एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। और आज ना मतलब आज तो नहीं, कल छुट्टी थी तो कल मैं थोड़े से पौधे लेके आई थी, क्योंकि मैंने सुना है कि जो इस मौसम में पौधे लगाते हैं ना तो पौधे बहुत अच्छे से लगते हैं। और ऐसा हुआ कि जब हम घूमने गए थे ना तो मेरे तकरीबन पौधे सूख गए थे तो जो जो पौधे सूखे थे ना, मैं वो सब पौधे दोबारा से लेके आई हूँ, क्योंकि आ, मतलब ऐसा था कि उसकी याद मेमोरी जो है ना थोड़ी सी मेरे दिमाग में बैठ गई थी कि वो फ्लावर ऐसे आ रहे थे, वो चीज़ें ऐसी थी। वैसे भी एक दो चीज़ें तो नहीं अब दोबारा से आ सकती। जैसे मेरा रोज़ प्लांट था ना, जिसमें गुलाब हर दूसरे दिन इतने इतने आते थे, वो तो बिल्कुल ही सूख गया, वो नहीं आया। तो अभी मैं रोज़ प्लांट नहीं लेके आई हूँ, क्योंकि मुझे रोज़ प्लांट से थोड़ा सा ऐसे लगता है कि उसमें ना कांटे वाटे होते हैं ना, तो वो जो हमारे बालकनीज होते हैं तो छोटे छोटे होते हैं, उसमें रखने में काफ़ी दिक्कत होती है। और साथ में मैंने जो Grocery का सामान है वो भी लेके आई थी, तो वो सब भी मैंने आपको दिखा दिया है, मतलब दिखाऊंगी इस वीडियो के अंदर, तो एंड तक देखिएगा और थोड़ी बहुत जो चीज़ें बताऊंगी वो सब आप लोग ध्यान से सुनिएगा। अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। फ्रेंड्स, ऐसा होता है कि कई बार मैं वीडियो कई कई दिनों तक नहीं बना पाती हूँ। आज तो मतलब ऐसा हुआ कि जब मैं नहा के आई ना तो मैं सूट भी नहीं पहनी, नाइटी में ही हूँ और सिर भी धोना था मुझे, तो काफ़ी टाइम लग गया और बीच में इतने सारे काम हो गए और अब मैं थक गई हूँ। दोपहर के हो गए ढाई तीन बज चुके हैं। तो कुछ इस तरीके से कई बार बहुत ज़्यादा बिजी हो जाता, तो मैं चाह रही थी कि आज के वीडियो में आप लोगों को कुछ तो डीआईवाई करके दिखाऊं, लेकिन मुझे बिल्कुल ही टाइम नहीं मिला। तो इसीलिए मैं आप लोगों के साथ Grocery shopping का शेयर कर रही हूँ और साथ में जो मैंने प्लांट्स खरीद के लाए उनको दिखा रही हूँ। तो आप लोग भी देखिए और अच्छा लगे तो ज़रूर बताइए।
तो मैं देख सकते हैं कि Grocery ख़रीद के लाई थी। एक दिन वीडियो में मैंने आपको दिखाया भी था। तो ये Grocery ना वैसी ही रखी हुई थी क्योंकि मुझे ठीक करने का टाइम नहीं मिला था। तो आज मैंने सोचा कि इसको ठीक भी कर लूँगी और साथ में मैं खाना भी बनाऊँगी। तो पीछे आप देख सकते हैं मेरे कढ़ाई वगैरह चढ़ी हुई है। तो यहाँ पर जो मैं Grocery लेके आई हूँ ना, तो इस डब्बे के अंदर रखा हुआ है। एक्चुअली ये एक स्टोरेज बैग है, स्टोरेज सॉरी स्टोरेज बॉक्स है, जो कि मुझे बहुत ही सस्ता मिल गया है। दो सौ रुपये का एक मिला है। और अगर मैं इसे किसी और शॉप पे ढूंढ रही थी काफ़ी दिनों से ढूंढ रही थी तो वो मुझे ना 700 या समथिंग का मिल रहा था, थोड़ा सा बड़ा वाला 800 1200 तक का मिल रहा था, लेकिन इस साइज़ का मुझे 700 का मिल रहा था। तो मैंने ये फटाफट ले लिया था और मैंने उस दिन वादा किया था कि मैं आप लोगों को दिखाऊंगी कि मैंने Grocery में क्या-क्या लिया है। तो मेरी Grocery में बहुत ही सिंपल चीज़ें होती हैं, लेकिन कुछ हेल्दी चीज़ें भी होती है, जैसे कि नाश्ते का ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें लेके आती हूँ मैं, सूजी, साबूदाना, साथ में दलिया या फिर रागी का आटा, चावल का आटा और जो ज़रूरी चीज़ें होती है जैसे कि चीनी, चाय पत्ती, ये सब। आ, कुछ फेस मास्क भी मैं लेके आई हूँ क्योंकि आ, कई बार ज़रूरत पड़ जाती है, कहीं जाना हो अचानक से या कुछ ऐसे, तो इसलिए मैं वो भी लेके आई हूँ। चलिए उसे मैंने निकाल के रख लिया है और डब्बे को मैं कहीं और रखने के लिए रख के आ गई हूँ। तो क्या होता है ना फ्रेंड्स कि अगर टाइम नहीं होता ना तो कई बार हमें समय खुद से निकालना पड़ जाता है। तो ऐसा ही कुछ मेरा हाल है क्योंकि कई बार मैं जैसे सुबह का नाश्ता वगैरह बना के और नहाना धोना करती हूँ ना तो फिर काफ़ी टाइम निकल जाता है। तो ये वाला काम जो है ना वो मुझे फिर खाना बनाते टाइम ही मिलता है। तो चलिए अभी मैं खाना बना रही हूँ और मेरी बेटी मुझे कह रही है कि आप फ्रेम में नहीं आ रहे हो, तो मैंने कहा चलो ठीक है कोई बात नहीं, जो मैं काम कर रही हूँ वो आना चाहिए। मेन तो यही है कि जो मैं काम कर रही हूँ वो फ्रेम में आना चाहिए। और उसके बाद मैंने क्या किया, सामान देख सकते हैं मैंने निकाल के एक साइड में रख दिया है और दूध उबलने के लिए रख दिया है क्योंकि दूध आज ख़त्म हो चुका था तो दूध उबलने के लिए रख दिया है। तो ये सुबह का ही टाइम होता है, तो मैं बनाने जा रही हूँ आज पोहा। तो पोहे के लिए मैंने प्याज देख सकते हैं कि मैं पहले से ही छील के रखती हूँ, काट के नहीं रखती, छील के रखती हूँ। कभी-कभी आधा बच जाता है तो वो भी उसी डब्बे में रख देती हूँ। और यकीन मानिए ये कम से कम एक हफ्ते तक आपका चलता है। तो अगर आपको भी परेशानी है कि अगर खाना बनाते टाइम प्याज छीलना, लहसुन छीलना या अदरक लहसुन छीलना, तो ये सब चीज़ों के लिए ना आप पहले से ही प्याज वगैरह को छील के रख लीजिए, काटने का काम तो दो मिनट में हो जाता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने पोहा निकाला। एक्चुअली सामान निकालने का मतलब ही यही था कि मुझे पोहा निकालना था, तो मैंने पोहा थोड़ा सा निकाल लिया जो अभी मुझे बनाना है, और साथ में आ, बाकी मैंने डब्बे में भर के रख दिया। और पोहे के अंदर मैं डाल दूँगी पानी। और चलिए मैं इसी के साथ पोहे की रेसिपी भी शेयर कर देती हूँ। तो मैं जो अक्सर हाँ बहुत ही ज़्यादा सिंपल पोहा बनाती हूँ वह है जैसे कांदा पोहा बोलते हैं ना, प्याज वाला, वही बनाती हूँ। तो मैं यहाँ पे प्याज को कट कर रही हूँ। इसे चॉप चॉपर जो होता है ना उसमें नहीं कर रही, मैं चाकू से इसको काट रही हूँ। थोड़े बड़े-बड़े और लच्छे वाले होते हैं तो इसमें पोहे में ना बहुत अच्छे लगते हैं। तो प्याज काटने के बाद एक हरी मिर्च या दो हरी मिर्च जो भी हो वो आप काट के रख लें। लहसुन नहीं डालते हम लोग, अगर आप डालते हो तो आप डाल सकते हैं। और यहाँ पर मैंने सारी चीज़ें अरेंज कर ली है, पानी में पोहा को रखा हुआ है, इसे निचोड़ के बस तैयार करके रख देंगे।
और देख सकते हैं ये फूल गया काफ़ी हद तक। तो पोहे को फूलना बहुत ज़रूरी है, तभी वो अच्छा पोहा बन सकता है। तो यहाँ पर एक तरफ मैंने चूल्हे पे चढ़ा दिया है दूध और साथ में एक कढ़ाई चढ़ाई है जिसमें मैं डाल रही सरसों का तेल और सरसों के तेल में डालूँगी राई, कड़ी पत्ता, प्याज, हरी मिर्च और सूखा मसाला मैं डालूँगी थोड़ी सी हल्दी, नमक और मैं एक चीज़ और डालती हूँ सांभर मसाला। तो अगर आपका पोहा टेस्टी नहीं बनता हो तो कभी आप सांभर मसाला डाल के देखिए। जैसे ही सारी चीज़ें थोड़ी-थोड़ी पक जाए, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना होता उसको, क्योंकि प्याज बहुत ज़्यादा पक जाएगा ना तो पोहे में इतना अच्छा नहीं लगता। और मूंगफली, तो मूंगफली अगर पसंद हो तो डालें, नहीं पसंद हो तो नहीं भी डालें। तो मैं क्या करती हूँ कि पहले प्याज डालती हूँ, फिर मैं मूंगफली डालती हूँ, क्योंकि ना अगर मूंगफली पहले डालती हूँ तो फिर उसको निकालना पड़ता है, तो इससे अच्छा मैं उसके साथ ही डाल देती हूँ। या फिर पहले से आप फ्राई रख करके रखेंगे, जैसे हल्का सा मतलब भून के रख लें तो वो भी काम आ जाता है। लेकिन बरसात में क्या होता है कि आप कितना भी भून के रखेंगे ना तो वो थोड़ा सा उसका स्वाद ना अलग हो जाता है। तो जब आप पोहा बनाने लगे कि तो साथ के साथ ही तेल में फ्राई कीजिए, बहुत ही टेस्टी पोहा बनेगा। और उसके बाद फिर उसके अंदर जैसे नमक, हल्दी और मिर्च मसाला डालना हो तो वो भी डाल सकते हैं। तो मेरा करी पत्ता देख सकते हैं बहुत ही छोटा-छोटा है, क्योंकि मेरे करी पत्ता का पेड़ भी सूख चुका है, लेकिन अब उसमें नए-नए पत्ते आने लगे हैं तो बहुत खुशी हो रही है। थोड़ा सा मैंने आज तोड़ भी लिया और बस यहाँ पे अब पोहा बनने ही जा रहा है।
और जब तक मैं पोहे बना रही थी तब तक मेरी बिटिया रानी ने सारा का सारा सामान समेट दिया है।
मुझे थोड़े थोड़े सी चीज़ें
और अगर आपको पैसे बचाने हो ना तो आप कुछ इस तरीके के पाउच वाली चीज़ें लेके आया करो। और जो पहले से प्लास्टिक के अगर आपके पास डब्बे हैं तो आप उन डब्बों में रख लिया करो। एक मिनट, जैसे कि जैसे कि मेरे पास ना ये जीवो का एक बोतल है जो कि पहले से ही है, पहले मैंने इस कंपनी का लिया होगा, तो अब मैं ये लेके आई हूँ ना तो इसको फेंका नहीं है, मैं इसी में अब रख लूँगी इसको।
और इसकी वजह से मुझे ना जो बोतल का जो दाम होता है ना वो बच जाएगा। तो इस तरीके से आप महीने के जो राशन लाते हैं ना उसमें थोड़ी बहुत बचत कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा बचत होने की संभावना आजकल कम है, <laughs> लेकिन थोड़ी बहुत हो सकती है। और इसको रखने के लिए ये टीप का यूज़ ज़रूर करें, नहीं तो पता चलेगा। हाँ, गिर जाए। इसको ऐसे लगा दिया है, ये अपने आप धीरे धीरे टपक करके पूरा का पूरा तेल निकल जाएगा। लेट हो गया हम लोगों का। और सबसे फेवरेट नाश्ता है हम लोगों का ये पोहा। वैसे पीछे से मुझे कुछ आवाज़ आ रही है, लेकिन don't worry, सुलझ जाएगा ये काम। कैसा लगा पोहा? इसको पोहे नहीं पसंद।
घर में क्या बनेंगे? पोए बनेंगे। पोए।
तो संडे को सिर्फ पोहे बनते हैं, बाकी दिन नहीं बनता पोहा। हम्म, तो और क्या, और दिन बनता है पोहा? चलो।
और पोहे के ऊपर से यहाँ पर मैं छोटे वाले जो आलू भुजिया होती है या वैसे ही नमकीन होता है ना, मैं नमकीन बोलती हूँ, आप लोग पता नहीं क्या बोलते हैं, बेसन का जी भुजिया जैसा होता है, वो ऊपर से डाल रही हूँ। इसके डालने से ना बहुत ही अच्छा लगता है। तो एक में मैंने नहीं डाला क्योंकि बेटी अभी थोड़ा सा नहाने गई है और फ्रूट्स काटे हैं ढेर सारे, क्योंकि पोहे खाने से पहले तो कुछ फ्रूट्स खाएंगे। ये एक्चुअली बचा हुआ फ्रूट्स है जो कि ख़त्म नहीं हो रहा था, तो आज सब साथ में थे तो मैंने कहा चलो इसको हम काट लेते हैं। तो नाश्ता करने के बाद मैं आ गई हूँ यहाँ पे नर्सरी में। और नर्सरी में मैंने, मुझे आज कुछ पौधे ख़रीदने हैं, बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन कुछ थोड़े बहुत ख़रीदने हैं, जो थोड़े मौसमी फ्लावर्स होते हैं ना, जो इस मौसम में आते हैं, अच्छे लगते हैं थोड़े देखने में बालकनी में। और गमले तो मेरे पास बहुत सारे हैं तो इसलिए गमले तो नहीं लूँगी। और कुछ बड़े पौधे लेने की सोच रही थी, पर यहाँ पे बहुत अच्छा वैरायटी नहीं था, तो छोटी मोटी चीज़ें जो मुझे पसंद आई वो मैंने ली। खासकर वो चीज़ें ज़्यादा ली जो मुझे आ, मैंने खो दी है अपनी गलतियों की वजह से। और यहाँ पर मैंने पौधे सारे बालकनी के अंदर रख दिया और बालकनी में रख के फिर मैं शाम को इसको थोड़ा सा सेट कर लिया। वैसे जब भी पौधे लाएँ ना आप बाहर से, तो उसको ना एक दिन के लिए छोड़ दीजिए, क्योंकि ना वो पौधा कहीं और से आता है ना तो उसके उस माहौल के हिसाब से वो ग्रो करता है। लेकिन अगर उसे आप अपने घर के अंदर ले आते हैं तो कई बार वो पौधे को थोड़ा सा उसको माहौल सही नहीं लगता है, मतलब उसको लगता है कि किसी अलग जगह पे आए हैं, तो वो कई बार ना मुरझा जाते हैं। तो उसको एक दिन के लिए छोड़ दें, जैसे ही वो आता है वैसे ही, और उसके बाद फिर दूसरे दिन आप लगाएं। तो मैंने भी यहाँ पे एक दिन छोड़ ही दिया था और उसके बाद फिर मैं यहाँ, मैंने यहाँ पे जो भी मेरे खाली गमले थे, जो भी सूख गए थे, उन सबको मैं लेके आई और सब में थोड़ा थोड़ा खाद लिया। कुछ पौधों को मैंने रिपोर्ट भी किया है क्योंकि ये मेरे जैसे गुलाब के फूल थे और और भी कई सारे ऐसे फ्लावर थे जो कि उसको रिपोर्ट करना ज़रूरी था, तो उसके मतलब सारे पूरे ही जड़ के साथ निकाल दिया और फिर अच्छे से उसमें मिट्टी और खाद डाल के उसको सेट कर लिया। और मुझे अमरूद लगाने का इतना शौक़ है ना कि क्या बताऊँ, मुझे मन करता है कि कब मेरा अमरूद थोड़ा बड़ा हो और उसमें फल आए तो मैं उसको देखूँ। तो यहाँ पर मैं ये वाले फ्लावर लेके आई हूँ जो कि सीजनल ही हैं और बहुत अच्छे लग रहे हैं। और मेरा जो बालकनी पूरा बिखरा हुआ था उन सबको सेट कर दिया। कुछ पौधे मेरे मैंने बीज लगाए थे तो करेला, करेले का ये पेड़ निकला है और ये वाले पौधे भी सूख गए थे, गुच्छा वाला होता है ना, लेकिन अब ये फिर से ग्रो कर गया, तो ये तो आ गया, पर कुछ ऐसी पौधे थे जो नहीं आए। यहाँ पर मेरे पुदीना लगा हुआ है और अभी के टाइम पे ये पुदीना इतना सही लग रहा है ना कि आप एकदम हरा हरा सा लगता है बालकनी। और ये अमरूद मैं नया लेके आई हूँ क्योंकि पिछला वाला सूख गया बिल्कुल ही, तो देखती हूँ इस बार अब क्या होता है। और कुछ पौधे मेरे पुराने हैं जो कि देख सकते हैं। तुलसी को मैंने दो जगह लगाए हुए थे, तो आज मैंने एक ही जगह इसको कर दिया है और बाकी पौधे मेरे पुराने ही हैं। और ये देखिए करी पत्ता, बिल्कुल नए नए पत्ते आए हैं इसके अंदर, ये बहुत सुंदर लग रहा है। और साथ में मैंने गुड़हल का एक पौधा लिया है क्योंकि गुड़हल से ना बहुत अच्छा लगता है पूजा पाठ करने में। और ये वाले फ्लावर मेरे जो थे ना, चंपा बोलते हैं शायद से, तो ये सूख गए, तो इसको मैंने दोबारा लगाया है। और यहाँ पर मेरे बनाए हुए डी I Y का बोतल और उसमें मनी प्लांट। तो कुछ इस तरीके से मेरा एक जो बालकनी है ना पूरी तरह से मैंने सेट कर लिया और काफ़ी जगह भी मेरे को निकल गया। और आज पुदीना काफ़ी सारा मैंने देखा गमले के अंदर, तो मैंने पुदीना को काट के ले आई। वैसे मुझे कोई चटनी नहीं बनानी थी क्योंकि चटनी मैंने ऑलरेडी पहले ही बनाई हुई थी, तो मैंने सोचा इसको क्या करूँ, ये तो ख़राब हो जाएगा, तो मैंने इसको पीस के और इस आइस ट्रे के अंदर भर के रख दिया है कि जब भी अगर कोई शरबत वगैरह बनाना हो या कुछ कोई भी चीज़ होती है तो उसमें डालने के लिए ना इस तरीके से आइस क्यूब्स की तरह इसको जमा लेंगे ना तो बहुत अच्छा लगेगा। तो मेरी वीडियो आपको आज की कैसी लगी, होम मेकिंग से रिलेटेड वीडियो है, एक हाउस वाइफ का डेली रूटीन कैसा होता है उसको मैंने शेयर किया है, तो ज़रूर मुझे कमेंट कीजिएगा। अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। धन्यवाद।
बाय।